नमस्कार, जय गोरखा। मैं दीपक राई आप सभी का स्वागत करता हूं वीर गोरखा वेब टीवी के समसामयिक मुद्दों को लेके एक कार्यक्रम में। जी हाँ, ये कार्यक्रम उन समसामयिक विषयों को लेकर है जो दार्जिलिंग पहाड़, तराई, डुआर्स एवं कालिम्पोंग जिले में रहने वाले लोगों की दशा और दिशा को तय करने वाला है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं जीटीए चुनाव की। इस बार के जीटीए चुनाव में सबसे बड़ी जो हैरानी की बात है वह यह है कि लिस्ट अब सार्वजनिक हो चुकी है कि इसमें कितने उम्मीदवार मैदान में रहेंगे। हालांकि अभी नामांकन पत्र वापस करने के लिए समय बचा हुआ है और कुल 45 सीटों के लिए अब तक 318, अब तक बोलना उचित वैसे नहीं है, 318 कुल लोगों ने अपना नामांकन पत्र भरा है, जिसमें हम आपको जानकारी के लिए बता दें कि ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस ने 10 सीटों पर और वहीं, अ, नेशनल जो अपना कांग्रेस है, इंडियन नेशनल कांग्रेस, उन्होंने भी लगभग, अ, 5 सीटों पर, साथ ही साथ सीपीआई एम जो है उन्होंने 12 सीटों पर अपने उम्मीदवारों की घोषणा की है। साथ ही साथ अगर बात की जाए भारतीय गोर्खा प्रजातांत्रिक मोर्चा की, तो उन्होंने अपने कुल 35 प्रार्थियों के साथ 36 सीटों पर नामांकन भरा है। वहीं अगर बात की जाए तो निर्दलियों की संख्या बहुत ही अधिक अब की बार नजर आ रही है। वहीं अगर पूरी चर्चा को हम आगे बढ़ाएं उससे पहले आपको यह बताना बेहद जरूरी है कि इस लिस्ट को आने और देखने समझने के बाद यह तय है कि अनित थापा की पार्टी भारतीय गोर्खा प्रजातांत्रिक मोर्चा और हिल टीएमसी ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस के नाम से इस बार मैदान में है। उनके बीच कहीं ना कहीं जो बहुत पहले से चर्चा का माहौल था कि कहीं ना कहीं 35 प्लस 10 का गणित यहां पे होगा और तकरीबन लिस्ट आ चुकी है। अब यह पूरी तरह से स्पष्ट हो चुका है कि भारतीय गोर्खा प्रजातांत्रिक मोर्चा एवं तृणमूल कांग्रेस के बीच में एक गुप्त समझौता या गुप्त गठबंधन भी कहे तो कोई गलत नहीं होगा। आखिर क्या वजह थी? अमर लामा जो उनके महासचिव है भारतीय गोर्खा प्रजातांत्रिक मोर्चा के, उनके भी कई ऐसे वीडियो बयान आए जिनमें उन्होंने सीना ठोकते हुए कहा कि गठबंधन का सवाल नहीं, कुल 45 सीटों पर उनके उम्मीदवार खड़े होंगे। लेकिन जिस तरह से नामांकन भरने का अंतिम दिन करीब आता रहा, वही यह गठबंधन का एक नया समीकरण आज हम सबके सामने स्पष्ट हो चुका है।
हिल टीएमसी ने केवल 10 सीट दिए, तभी समझना चाहिए था कि आखिर पहाड़ में 45 सीटों में केवल 10 सीटों पर ही उन्होंने अपने उम्मीदवारों का नाम क्यों दिया। हालांकि कई ऐसी सीटें हैं जिसमें आपसी सहमति बनने के बाद एक दूसरे के खिलाफ उम्मीदवार को नहीं उतारा गया है। हालांकि दार्जिलिंग का जो एक सदर की एक सीट है, वहां पर भारतीय गोर्खा प्रजातांत्रिक मोर्चा और तृणमूल कांग्रेस ने अपने उम्मीदवारों को वहां मैदान पे उतारा है। वहीं अगर दिग्गजों की बात की जाए, जिस तरह से अमर लामा है, अनित थापा है और वहीं बिनोय तामांग है, उनके आपसी ट्यूनिंग के चलते एक दूसरे खिलाफ उन्होंने किसी प्रार्थी को खड़ा नहीं किया है। आखिर क्या वजह थी कि जनता के समक्ष बहुत पहले से ही अगर गठबंधन की बात करनी चाहिए थी, वह नहीं हो पाया? क्या आखिर कारण था कि उनको मन में कहीं ना कहीं ऐसा लगने लगा कि इस घोषित गठबंधन को यदि जनता के सामने प्रस्तुत करके चुनाव के मैदान पे उतरा जाए तो एंटी कोलकाता जो एक सिम्टम्स और एक बहुत ही इमोशनल एक मुद्दा हमेशा पहाड़ में रहा है, एक नकारात्मक छवि को लेके कोलकाता की हमेशा से पहाड़ों की जनता ने स्पष्ट तौर से बहुमत या वोट कभी भी नहीं दिया है। अगर हम बात करें कि अनित थापा की पार्टी की, भारतीय गोर्खा प्रजातांत्रिक मोर्चा की, तो सबसे चौंकाने वाले घटनाक्रम में कालिम्पोंग के वर्तमान विधायक रुदेन लेप्चा, जी हां, रुदेन लेप्चा भी इस बार जीटीए के सभासद बनने के लिए मैदान में हैं। हालांकि यह उनका संवैधानिक अधिकार है, अगर वह चुनाव जीतते हैं तो उनके पास एक कठिन सी स्थिति होगी कि वह अपनी विधायिका छोड़े या सभासद बने रहे। देखिए, कहीं ना कहीं पहाड़ों में बुद्धिजीवी पत्रकारों के बीच में यह भी कहीं ना कहीं कानाफूसी का दौर चल रहा है कि रुदेन लेप्चा जीटीए चेयरमैन के लिए वैकल्पिक रूप से अपने आप को देख पा रहे हैं। यदि ऐसी स्थिति होती है कि अनित थापा दोनों सीटों से हार जाए तो ऐसी स्थिति में उनकी पार्टी की तरफ से रुदेन लेप्चा सर्वे सर्वा बन के उभरेंगे और जीटीए चेयरमैन के लिए हो सकता है कि वह लॉबिंग भी करे। हालांकि चुनाव जीतना पड़ेगा इसके लिए, और महज 36 जो उनके 35 लोग हैं, प्रार्थी है, वह 36 सीटों पर चुनाव लड़ रहे हैं। 36 सीटों में लगभग बहुमत साबित करने के लिए उनको तेईस सीटों पर विजयश्री हासिल करनी पड़ेगी। तृणमूल कांग्रेस कितने सीट लेकर आता है यह तो समय ही बताएगा, लेकिन भारतीय गोर्खा प्रजातान्त्रिक मोर्चा के रणनीतिकारों ने एक बड़ी सी गलती यहां जरूर कर दी कि जिस तरह से गठबंधन में वह उतरे हैं उससे कहीं ना कहीं एक खुला सा मैदान और एक आसान बैटिंग का पिच उन्होंने हमरो पार्टी के लिए पेश कर दिया है। हमरो पार्टी ने जिस तरह कहा था कि सभी 45 सीटों में वह उम्मीदवार को उतारेगी, आखिरी दिन उन्होंने सभी सीटों से 45 उम्मीदवारों को खड़ा कर दिया। एंटी कोलकाता की जो लहर पहाड़ के मतदाताओं के मन में है, कहीं ना कहीं उस फैक्टर को बहुत दूर हमरो पार्टी ने कर दिया। अब बात यहां पे आती है कि अगर दार्जिलिंग पहाड़ में इस तरह की राजनीति चलती रहे, जहां पर एक तरह से गठबंधन जैसा मसौदा दो पार्टी के बीच में उनके प्रार्थियों की सूची देखकर स्पष्ट समझ में आता है, वहीं हमरो पार्टी जो महज कुछ महीने पहले ही अस्तित्व में आई, वह समूचे 45 सीटों पर अपने उम्मीदवार खड़े करने में सक्षम रही। कहीं ना कहीं अब वजूद अस्तित्व की लड़ाई इन दो पार्टियों के बीच में है। भारतीय गोर्खा प्रजातान्त्रिक मोर्चा के लिए सबसे बड़ी दिक्कत आने वाले समय में साइलेंट मेजोरिटी का उनके खिलाफ हमेशा होना रहेगा, क्योंकि साइलेंट मेजोरिटी को एक बहुत बड़ा एसेट मानकर हमरो पार्टी के अध्यक्ष अजय एडवर्ड चलते हैं। कहीं ना कहीं उनको दार्जिलिंग नगरपालिका के चुनाव में भी यही साइलेंट वोटर्स का सपोर्ट रहा, जिसके कारण उन्होंने एक अद्वितीय जीत हासिल की। अगर यूं कहें कि चौंका दिया उनकी जीत ने पहाड़ की राजनीति करने वाले पंडितों को, तो इसमें कोई गुरेज नहीं करना चाहिए। दार्जिलिंग में एक तरह से वह एक आदर्श राजनीति का नारा लेकर चुनावों में आते हैं और जीटीए चुनाव के लिए सारी चीजें अंत समय तक देखने के बाद जिस तरह से उनके रणनीतिकारों ने रणनीति बनाई और अंतिम दो दिनों में जिस तरह से सभी 45 सीटों में देखने समझने बूझने के बाद उन्होंने अपने प्रार्थियों को उतारा, यह अपने आप में उनके संगठन का बड़ा होता अस्तित्व नजर आता है। 45 सीटों को एक ही दिन में सभी प्रार्थियों को उतारना कहीं ना कहीं संगठन की ही उनकी एक अद्भुत ताकत रही कि उन्होंने इस चुनौती को सफलतापूर्वक निभाया। वहीं अगर देखा जाए अन्य पार्टियों के लिए, गोरखा जनमुक्ति मोर्चा, जीएनएलएफ, भारतीय जनता पार्टी, सीपीआरएम जैसे बड़े दल इस बार मैदान से नदारत है। अब बड़ा सवाल यह है कि साइलेंट मेजोरिटी जिनको कहा जाता है, साइलेंट जो एक वोटर्स है, बहुत बड़ा एक तबका है। साइलेंट मेजोरिटी इसलिए उनको कहना उचित रहेगा क्योंकि वह वोटर्स ही तय करते हैं कि किसको जिताना है, किसको नहीं जिताना है। अगर यह साइलेंट मेजोरिटी के रूप में बैंक के तौर पे जमा मतदाता अगर किसी पार्टी को सपोर्ट करते हैं तो निश्चित रूप से उस पार्टी का जीतना तय है। अब तक 2019-2021 में पहाड़ की जनता ने देखा कि अनित थापा के गोरखा जनमुक्ति मोर्चा पार्ट टू और भारतीय गोर्खा प्रजातांत्रिक मोर्चा के वर्तमान नगर निकायों के चुनावों के नतीजे कहीं ना कहीं परेशान सा कर देता है। एक बात और स्पष्ट है कि जिस तरह से इस बार के जीटीए चुनावों से लोगों को बहुत कुछ उम्मीदें तो नहीं है, जीटीए का लोग दबे जुबान में विरोध जरूर करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं अब तक 2011-12 से लेके 2022 लगभग एक दशक का समय निकल चुका है। कहीं ना कहीं इस जीटीए को जो डेवलपमेंट एजेंसी के रूप में स्थापित करने का अड़ान, जो संकल्प अजय एडवर्ड ने फेसबुक लाइव के माध्यम से आकर किया है, कहीं ना कहीं इससे एक इमोशनल राजनीति पहाड़ में शुरू हो गई है। देखिए, दो चीजें हैं यहाँ पे। अजय एडवर्ड सदैव से पहाड़ की रग रग से वाकिफ है और वह इमोशनल तरीके से किस तरह से अपने मैसेज को कन्वे करना है वह बेहतर समझते हैं। वही अगर बात की जाए भारतीय गोर्खा प्रजातांत्रिक मोर्चा का, तो उन्होंने हमेशा पहले दिन से ही स्टैंड रखा है कि वह किसी भी सूरत में इमोशनल भावनात्मक राजनीति नहीं करेंगे। लेकिन सबसे बड़ा सत्य यह है कि पहाड़ के अधिकतर लोग गोरखा समाज से है, अन्य समुदाय से है, सभी के सभी लोग बेहद भावनात्मक अपने आप को पाते हैं, हर मुद्दों पे भावनात्मक लोग हैं, वही इस चुनाव में मतदाता है। कहीं ना कहीं एक बड़ा कारण है कि अब उनको समझ में आने लगा है कि अनित थापा भी अपने जो उनको सपोर्ट कर रहे हैं राज्य सरकार, उनकी लाइन के बाहर जाके क्रॉस करते हुए गोरखालैंड के मुद्दे पर, गोरखालैंड के लिए एक निर्माण समिति, जीटीए सभा में प्रस्ताव गोरखालैंड के लिए लाने की भावनात्मक बातें करने लगे हैं। भावनात्मक बातें जितनी भी हो, लेकिन पहाड़ में जीटीए चुनाव वाकई एक बड़ा मुद्दा है। इसको आप नकारो या इसको स्वीकारो, लेकिन यह खबरों की सुर्खियों में बना हुआ ही है। अब अगर हम अंत में आपसे यह कहना चाहें कि जिस तरह से दार्जिलिंग पहाड़ में जीटीए को वाकई संचालित करना चाहिए था और एक एग्जाम्पल सेट करना चाहिए था कि कम से कम जो दार्जिलिंग या जीटीए क्षेत्र में रहने वाले लोग हैं उनकी दशा दिशा, उनकी सामाजिक चीजों को संरक्षित किया जाए एवं उनके बच्चों को भविष्य में एक अच्छा सुनहरा एक रास्ता तैयार करके जीटीए एक सशक्त भूमिका में वाकई एक डेवलपमेंट एजेंसी बनकर दिखाती। हालांकि जीटीए की कितनी ताकत है यह तो वक्त बताएगा। साथ ही साथ इसमें जीएनएलएफ भारतीय जनता पार्टी गठबंधन की एक बात को नजरअंदाज करना मूर्खता होगी कि वह 21 जून के एक हियरिंग को लेकर बड़े आशान्वित है। कहीं ना कहीं उनको लगता है कि केंद्र सरकार को एक पार्टी बनाकर जीटीए चुनाव को रोका जा सकता है। हालांकि जीटीए चुनाव रुकेगा या नहीं, यह आगे एक हम एक विस्तृत श्रृंखला के तौर पे आपके सामने कार्यक्रम के रूप में लेके आएंगे। लेकिन अभी तक जो सबसे बड़ी खबर थी, आज लिस्ट जिस प्रकार से सामाजिक संजालों में चल रहा है, भारतीय गोर्खा प्रजातान्त्रिक मोर्चा ने 35 प्रार्थियों को 36 सीटों से उतारा है, आधिकारिक यह गिनती है। और वहीं जिस तरह से 35 प्लस 10 का फॉर्मूला शुरू में सुनने में आ रहा था, उसी तरह से ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस ने भी 10 उम्मीदवारों को मैदान में इस बार उतारा है। क्या होता है आने वाला भविष्य बताएगा, लेकिन कहीं ना कहीं हमरो पार्टी के लिए एक आसान सी राह भारतीय गोर्खा प्रजातान्त्रिक मोर्चा और ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस के रणनीतिकारों ने छोड़ दी है। रणनीति बेहतर के लिए बनाया जाता है, लेकिन यह रणनीति अब जनता के समक्ष आने के बाद भारतीय गोर्खा प्रजातान्त्रिक मोर्चा के लिए जनता के पूछे गए सवालों का जवाब देना वाकई आने वाले समय में मुश्किल होगा। जब उन्होंने जनता के बीच में मीडिया के समक्ष आकर कहा था कि गठबंधन जैसी कोई बात नहीं है, वह 45 समष्टियों से ही चुनाव लड़ेंगे। आखिर क्या मजबूरी थी भारतीय गोर्खा प्रजातान्त्रिक मोर्चा की? इन वक्त में उनको केवल 35 प्रार्थियों को 36 सीटों से उतारने की आवश्यकता पड़ी। भीतर क्या खेल खेला गया, खेला जा रहा है, यह तो चुनाव में नतीजे आने के बाद यदि चुनाव हुए स्पष्ट हो पाएगा। तब तक के लिए आगे कई खबरें श्रृंखला के रूप में जीटीए चुनाव, दार्जिलिङ पहाड़ की राजनीति से ओतप्रोत घटनाओं से संबंधित लगातार हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। वीर गोर्खा वेब टीवी को सुनने और उसको सब्सक्राइब करने की भी वीर गोर्खा वेब टीवी के माध्यम से दीपक राई, जो संपादक हूं मैं इस अ, मीडिया हाउस का, आप समक्ष एक छोटी सी अपील करता है कि इस खबर को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। यह आपकी आवाज़ है, गोर्खा समाज की आवाज़ है। समसामयिक मुद्दों पर लगातार कहने सुनाने वाली एक मीडिया हाउस के रूप में वीर गोर्खा वेब टीवी सदैव आपके सामने गर्मा गर्म तथ्यों के साथ जोशीले अंदाज में एक बेहतर सारगर्भित और एक ऐसी खबर लेकर आएगा जिसको वाकई आप सभी लोग पसंद करेंगे। तब तक के लिए विदा चाहता हूं, मिलते हैं अगली बार एक नई श्रृंखला के साथ। जय हिंद, जय गोरखा।